दोस्तों, क्या विकास विनाश की बुनियाद पर टिका है? क्या तरक्की का पैमाना पर्यावरण को बर्बाद करना है? क्या नेचर से बिना छेड़छाड़ के हम डेवलपमेंट के रास्ते आगे नहीं बढ़ सकते? ऐसे ही कई सारे सवाल हैं जो हर बार किसी न किसी आपदा या घटना के बाद उठ खड़े होते हैं। एक बार फिर से यही सवाल फिर से उठ खड़े हुए हैं। कुछ ऐसा ही घटित हुआ है उत्तराखंड के पहाड़ों में, जिसने सोचने पर मजबूर कर दिया है कि हमारी सरकारों ने जो विकास का रोड मैप तैयार किया है वो हमारे पहाड़ और यहाँ के लोगों की भलाई के बजाय विनाश का सबब क्यों बनता जा रहा है, उनकी मौतों का सबब क्यों बनता जा रहा है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Rai Shumari, आपके साथ मैं हूं भुवन शर्मा। अक्टूबर में मानसून के बीच जाने के बाद आसमान से जो पानी बरसा उसने सभी को दहशत में डाल दिया। तमाम नदियां उफान पर आ गई। आपने देखा जगह जगह पर पहाड़ टूटने लगे, दरकने लगे, बादल फटने तक की घटनाएं सामने आई। विकास के लिए आ, बनाए गए बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें सड़कें हैं, पुल हैं, इमारतें हैं, सब ताश के पत्तों की तरह ढहने लगे, तबाह होने लगे। उदाहरण के लिए Pithoragarh Tanakpur all weather road की इस तस्वीर को ही देख लीजिए। शारदा नदी के जलाशय यानी नदी क्षेत्र में बनाई गई इस रोड के हाल अक्टूबर की बारिश के बाद कैसे और क्या हो गए। ये वही ऑल वेदर रोड है दोस्तों, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री मोदी ने कल केदारनाथ में दिए गए अपने भाषण में किया था। ये तस्वीरें देखिए बराबर और साथ में सुनिए पीएम मोदी का ऑल वेदर रोड को दिया गया, को लेकर दिया गया बयान।
चार धाम सड़क परियोजना पर तेजी से काम हो रहा है। चारों धाम हाईवे से जुड़ रहे हैं। भविष्य में यहां केदारनाथ जी तक श्रद्धालु केवल कार के जरिए आ सके, इससे जुड़ी प्रक्रिया भी शुरू हो गई है।
तो पीएम मोदी अपने dream project all weather road को विकास से जोड़ रहे हैं, लेकिन हकीकत में क्या हो रहा है ये तस्वीरों में आपने बखूबी देखा। ये सिर्फ एक तस्वीर है दोस्तों। बीते सालों से यानी जब से ऑल वेदर रोड का काम शुरू हुआ है क्या हालात रहे हैं, मैं आपको आंकड़ों के जरिए सच्चाई बताता हूं। कैसे पर्यावरण की अनदेखी कर बड़ी-बड़ी जेसीबी मशीनें पहाड़ों के सीनों को बेदर्दी और बेतरतीबी से खोखला कर रही हैं, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जरा गूगल अर्थ से ली गई इन दो तस्वीरों को देख लीजिए। एक ही जगह अलग-अलग वक्त की ये दो तस्वीरें हैं। ये तस्वीर बता रही है कि ये सड़क कैसे एक डरावनी कहानी बन गई यहाँ के लिए।
बाईं तस्वीर आप देखिए मार्च 2018 की है और दाईं फरवरी 2021 की। तस्वीर में खुद ही आप अंतर ढूंढ लेंगे तो हालात का पता लग जाएगा। अब कुछ आंकड़ों और घटनाओं के ज़रिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे ये ऑल वेदर रोड परियोजना नाम बड़े और दर्शन छोटे जैसी कहावत को चरितार्थ कर रही है। मोटा मोटी अंदाज़ा आपको इसी बात से लग जाएगा दोस्तों कि एक हज़ार करोड़ से बनी ये सड़क पिछले साल, यानी साल 2020 में एक सौ बयासी बार से ज़्यादा बार बंद हुई। ये हम नहीं कह रहे बल्कि ये सरकारी आंकड़ा है। दरअसल पिथौरागढ़ टनकपुर के बीच बन रही ऑल वेदर रोड की अवधारणा सवालों के घेरे में आ गई। किसी भी मौसम में बंद नहीं होने के दावे के साथ जिस रोड को बनाया जा रहा था, करीब एक हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का ये प्रोजेक्ट हकीकत में पैसेंजर्स के लिए, यात्रियों के लिए मुसीबत का सबब बन गया। सरकारी आंकड़े ही बता रहे हैं कि ये महत्वाकांक्षी सड़क मलबा आने से साल में एक सौ बयासी बार बंद हुई 2020 का आंकड़ा है। सड़क बंद होने से कई बार यात्रियों को 18-18 घंटे तक परेशानी झेलनी पड़ी। सड़क बंद होने से सड़क पर वाहनों की लंबी लंबी कतारें लग जाती हैं। सीमांत पिथौरागढ़ से चीन और नेपाल की सीमा लगी है। ऐसे में सामरिक महत्व को देखते हुए केंद्र सरकार ने साल 2016 में 150 किलोमीटर नेशनल हाईवे को ऑल वेदर रोड में तब्दील करने के लिए करीब 1078 करोड़ रुपए की मंजूरी दी थी। दोस्तों, उस वक्त दावा किया गया था कि निर्माण पूरा होने के बाद टनकपुर से पिथौरागढ़ महज चार घंटे से पाँच घंटे में पहुँचा जा सकेगा। साल 2017 में इस एनएच पर जगह जगह पहाड़ियों को काटकर इस खास रोड का निर्माण शुरू हुआ। इसके चलते यहाँ से गुजरने वालों को करीब दो साल तक भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। फिर भी फिर भी लोगों का संतोष था कि ऑल वेदर रोड पूरी होने के बाद सड़क पूरे साल निर्बाध चलती रहेगी, जिससे पिथौरागढ़ और चंपावत जिलों को बड़ी राहत मिलेगी। लेकिन चंपावत जिला आपदा कंट्रोल रूम के आंकड़े खुद बताते हैं कि पिछले साल, यानी साल 2020 में ये सड़क एक सौ बयासी बार बंद हो चुकी है। कई बार तो ये हाईवे दो तीन दिन तक भी दोस्तों बंद रहा है। इसके अलावा एक मसला और भी है जिसको लेकर लापरवाही बरती जा रही और वो है रॉक ट्रीटमेंट। चंपावत में पहले से डेंजर जोन घोषित पहाड़ों का रॉक ट्रीटमेंट भी खास तौर पर ऑल वेदर रोड परियोजना में शामिल था। जिले में 12 से ज़्यादा जगह पर रॉक ट्रीटमेंट किया भी गया। इसके तहत डेंजर जोन की पहाड़ियों में ड्रिल करने के बाद उसमें लोहे के मोटे सरिये डाले गए और उनका जाल सा बाँध दिया गया, जिससे लैंडस्लाइड ना हो। लेकिन कुछ जगहों पर ट्रीटमेंट के बाद पहाड़ी दरकी और अब भी दरक रही। इसका नतीजा ये हुआ कि हाईवे पर और ज़्यादा डेंजर जोन उभर कर आने लगे।
दोस्तों, आपको बता दूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने चार धाम हाईवे प्रोजेक्ट को लेकर सलाह देने के लिए एक कमेटी बनाई थी। इसका मुखिया बनाया गया था रवि चोपड़ा को। इसका ज़िक्र हम पहले भी वीडियो में कर चुके हैं। चोपड़ा पर्यावरण मामलों के जानकार हैं और देहरादून में जो पीपल साइंस इंस्टीट्यूट है, उसके डायरेक्टर रह चुके हैं। बहुत गहरे से पर्यावरण पर अध्ययन करते रहे। रवि चोपड़ा कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी रिपोर्ट सबमिट की। इस, इस पे प्रोजेक्ट में सड़क की चौड़ाई 12 मीटर रखे जाने पर ऑब्जेक्शन जताया गया था। वहीं टाइम्स ऑफ इंडिया की एक खबर है जिसके मुताबिक चोपड़ा और उनके साथियों ने 12 मीटर के नियम को हिमालयन ब्लंडर यानी भयानक गलती बताया था। रवि चोपड़ा ने कहा कि हिमालय के पहाड़ों की चिंता नहीं की जा रही है, प्रोजेक्ट के दौरान इनकी अनदेखी की गई। सड़क की चौड़ाई पर्यावरण को होने वाले नुकसान में बड़ा फैक्टर है, लेकिन कमेटी के बाकी लोग इस बात को समझ ही नहीं रहे। उन्होंने रिपोर्ट में सुझाव दिया है कि सड़क की चौड़ाई 12 से 8 मीटर से 12 से घटाकर 8 मीटर होनी चाहिए, इससे ज़्यादा ना हो। कमेटी के मुखिया रवि चोपड़ा ने टाइम्स ऑफ इंडिया से कहा था कि सुप्रीम कोर्ट की हाई पावर कमेटी बनाने के बाद प्रोजेक्ट के लिए पहाड़ों और पेड़ों की कटाई रोक देनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हमने देखा कि कुंड नाम की जगह पर ओक के घने पेड़ों को पूरी तरह से उखाड़ दिया गया, जबकि हमने उनसे हमारी सिफारिशें आने तक का इंतजार करने को कहा था। उन्होंने कहा कि एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट यानी पर्यावरण पर पड़ने वाले असर के आकलन से बचने के लिए प्रोजेक्ट को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटा गया है। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूं। अब ये पर्यावरण इंपैक्ट असेसमेंट होता क्या है, ये भी आपको जानना जरूरी है। दरअसल किसी भी प्रोजेक्ट प्लान या नीति से पर्यावरण पर पड़ने वाले असर का आकलन किया जाता है। जैसे अगर कहीं रोड बननी है तो ये बताना होता है कि उससे पर्यावरण पर क्या असर पड़ेगा। जैसे उदाहरण के लिए रास्ते में कितने पेड़ कटेंगे, उससे जानवरों पर क्या असर पड़ेगा, और भी कई तमाम बातें। पर्यावरण मंत्रालय के मुताबिक 100 किलोमीटर से बड़े किसी भी रोड प्रोजेक्ट पर एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट कराना होता है, मैंडेटरी है, लेकिन प्रोजेक्ट के 100 किलोमीटर से कम होने पर ऐसा नहीं होता। अभी उत्तराखंड में यही हुआ है दोस्तों, वहां पर करीब 900 किलोमीटर के प्रोजेक्ट को तिरपन हिस्सों में बांट दिया गया और हर हिस्सा 100 किलोमीटर से कम का है। अब ये आप आसानी से समझ सकते हैं। अब इसको समझते देखते ये सवाल नहीं उठता कि क्या हिमालय में 12 मीटर चौड़ी रोड की ज़रूरत है, तब जब इतनी चौड़ी रोड यूरोप में आल्प्स पर्वत में भी नहीं है। क्या पहाड़ों में अच्छी रोड का मतलब चौड़ी रोड से है? जब तब जब इंडियन रोड कांग्रेस ने साल 2018 में पहाड़ों में रोड की चौड़ाई 7 से 8 मीटर करने की सिफारिश की थी। सरकार कह रही है कि ये सड़कें रणनीतिक सामरिक रूप से अहम है, लेकिन chief of defence staff Bipin Rawat ने खुद कहा है दोस्तों कि उन्हें चौड़ी नहीं अच्छी सड़क चाहिए।
और आखिर में अगर इसे एक लोक कवि के गीत शब्दों से समझने की हम कोशिश करें तो पहाड़ के लोक कवि गिरदा यानी गिरीश चंद्र तिवारी ने भी लिखा है कि एक तरफ बर्बाद बस्तियां, एक तरफ हो तुम, एक तरफ डूबती कश्तियां, एक तरफ हो तुम, एक तरफ है सूखी नदियां, एक तरफ हो तुम, एक तरफ है प्यासी दुनिया, एक तरफ हो तुम। सारा पानी चूस रहे हो, नदी समंदर लूट रहे हो, गंगा यमुना की छाती पर कंकड़ पत्थर कूट रहे हो। महल चौबारे बह जाएंगे, खाली रौखड़ रह जाएंगे, बूंद बूंद को तरसोगे जब, बोल व्यापारी तब क्या होगा, नगद उधारी तब क्या होगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपकी राय क्या है, आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखें, बताएं। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर आगे अपने दोस्तों, अपने परिचितों तक पहुंचाएं, इसे शेयर करें। नीचे thanks button आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, उस पर आप क्लिक कर हमें आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं ताकि हम जन सरोकार, पर्यावरण से जुड़े अपने इन मुद्दों पर, आपके इस मुद्दे पर काम करते रहें, अनवरत जारी रख सकें। और आखिर में अगर अब तक आपने Rai Shumari चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे दबा दें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन बराबर आपको मिल सके। नमस्कार।